नबसकार न्यूज 18 आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ मैंवने इप ख़बरों की शुरुआत करेंगे दारूल अरूम देवबन का देश वीरोधी फत्वा जारी किया गया है गजवा एहिंद के समर्धन में फत्वा जारी किया गया दारूल अलूम देवबन ने वैब दारोलूंग देवबंद की वेबसाइट पे एक फत्वा जिसकी हमको शिकायत मिली वो ये था कि गजवा ए हिंद के बारे में अतलब भारत पर हमला करने के बारे में उन्होंने बताया है जब उनसे पूछा गया तो उनका कहना ये है फत्वे में कि हजरत अबू हुरेरा ने ये कहा और इसको पबलिश किया है मुखतार एंड कंपनी नामक के एक पबलिशिंग हाउस ने देवबंद में जिसके बारे में दारोलूंग देवबंद अपनी वेबसाइट पर लेते हैं कि गजवा ए हिंद करते हुए यानि भारत पर हमला करते हुए अगर कोई शहीद हो भी भारत के यह पाकस्तान के हो या बंग्लादेश के हो खमारे देश के खिलाफ उनके दिमाग में नफ्रत पेदा करना हमाय देश को उन बच्चों की दिमाग में दुश्मन की तरह निरोपित करना राष्ट द्रू हो है हमने SP और DM सहरनपूर कोोटिस किया है हमने कहा है क इसमें FIR दर्श करिए, कारवाई करिए और हमको अफ़गत कराईए दूसरी तरफ जला प्रशासन ने दारूल उलूम देवबन प्रिद्बंधन पार इस पूरे मामले में कारवाई की तैयारी कर ली है और डियम साहरनपु ने कहा है कि टीम ने जवाज शुरू कर दी है और आज शाम तक प्रभावी कारवाई की जाएगे कि यार ने आदेश दिये हैं कि अगेंस्ट है बच्चों की राइट्स के अनुसार और अधिकारों के अनन है और तम्हें तमाम कानून की प्रिदियों के प्रतिकूल है उसका राष्ट ये एंसीपीसी का एक आडर प्राप्त हुआ है जिसमें फाइयार दर्ज करने के निर्देश दिये गया है आदर ने बरिष्ट पुलिस अदिक्षक महदे को इस पत्र को भेजा गया है साथ ही जिसके क्रम में सीयो और एसजियम देवन उसकी तस्दीक करके इस पर कर रहे हैं और आज सान तक इस पर प्रभावी कार्या में नियमानसार हो जाएगी ये कारवाई किस किस के विरुट पर दर्ज कराएगी नहीं अभी इसमें निर्देशित किया गया है जो भी लोग इसमें इसकी परिदी में आएंगे उत्तरदाई होंगे उनके खला गया है कि अगर ऐसा हुआ कि हिंदू मुसल्मान की कोई लडाई हुई इसमें जो मारा जाएगा वो शहीद कहलाएगा अगया है कि अगर ऐसा हुआ और हिंदू मुसल्मान की कोई इस तरह से लडाई हुई तो उसमें जो मारा जाएगा वो शहीद कहलाएगा उसमें क्या है एक आदमी को रोड पे चलते हुए गाय के नाम पर मारा जाता है वो भी तो शहीदी है ना सवाल ये है कि अगर हिंदू और हिंदू धरम गुरू चीख चीख कर मंचों से कहें कि हमें मुसल्मान को यहां से निकालना है, मुसल्मान को बगाना है उनको खतम करना है, उनको मारना है, काटना है, चुरी तेज रखो, तलवार तेज रखो और तलवारे बाटी जा रही है, बंदूखे बाटी जा रही है और बाकैदा RSS के तरफ से ट्रेनिंग दी जा रही है, अगर ऐसा हो रहा है तो कुछ नहीं है लेकिन अगर मुसल्मान सम्मिदानिक रोप से ये चाले कि ये मेरा देश इसलामिक स्टेट हो जिसमें चोरी करने पर हाथ काटा जाए जिसमें अगर कोई बेहन बेटी के साथ रेप करते तो उसको संगसार किया जाए चोराए पर सब के सामने पत्थर मार कर उसको मार दिया ज आज देवबन दरुल उलूम की वेबसाइट के हवाले से एक खबर छपा गया या एक फत्वा छपा गया जिसमें कह दिया गया कि गजवाय हिंद वैद्ध है मैं समस्ता हूँ कि इस तरह का बयान हो भी तब जब देश एक ऐसे दोर से गुजर रहा हो जहाँ शांती की जुरुरत है अखंडता की जुरुरत है एकता की जुरुरत है वहाँ ऐसे समय पे गजवाय हिंद जैसा बयान देना कि क्या कुछ अपरत्यक्ष संदेश है और मुझ जजवाए हिंद की बैदिदा का फत्वा जो जारी किया गया है मैं इसकी गोर निंदा करता हूँ ये फत्वा एक देश-द्रो का फत्वा है इस से हिंदुस्तान के अंदर हिंदू-मसल्मान के अंदर मत्भेत पैदा होगा इस प्रकार के फत्वों से बचना चाहिए और सरका को इसके उपर फत्वा देने वाले मौलबियों के उपर एक्शन लेना चाहिए प्रदान मंत्री मोधी का आज गुजरात और काशी दौरा है पेम मोधी आज गुजरात के महस्ताना में थे जहां उन्होंने वलिनात महादेव मंदिर में पूजा अर्शना किया और गुजरा का लुकारपन और शला नयास भी किया जिसमें सड़क रेल उर्जा समित का इस श्वेत्रम के प्रजेक्ट शामिल है इसके बाद में आज प्रदान मंत्री मोधी रात में अपने संसदी श्वेत्र वरणसी पहुंचेंगे और रातरी विश्राम के बाद में कल काशी में 14,316 करोड की यूच्णाओं की शुरुवात करेंगे तो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी का आज कुजरात का भी दौरा रहा यह तस्वीर हम आपको लिखा रहे हैं आज की जब मंदिर में पहुचे और पूजा अर्षना की और आज शाम को काशी पहुचेंगे और काशी में पहुचकर बाबा विश्वनात के दर्शन भी करेंगे और इसके अलावा कई बड़ी स्वागात काशी वासियों को भी देंगे दो हजार चौबिस में होने वाली लोकसभा इलेक्शन से भी जोड़ कर इस वारे को देखा जा रहा है और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी का स्वागात देंगे और साथी दो हजार चौबिस का शंकनाद भी करेंगे तो यह तस्वीरे आप देखिए जहां पर भगवान चिव पर चलाविश्यक करते हुए प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी मंदिर के अंदर की तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं पहली तस्वीर ज प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी आज अपने संसदी शेत्र वरण असी के दो दिवसी दोरे पर जाएंगे यहां पर वो चौधा हजार तीन सु